हिंदी भाशा का संगेख है इसके पक्ष में आपने विजार कस्तुप करना चाहती हूं कि प्या धान से सुझेगा किसी भी राश्ट्र की पैंचा उसकी भाशा अब उसकी संस्क्रिति से होती है पूरे विश्व में हर देश की अपने एक भाशा है हर देश की अपने एक संस्क्रिति है जिसकी चाहत पूरे देश के लोग पले बले होते हैं जो देश अपनी पूर्द भाशा को छोड़कर किसी दूतरे देश की भाशा पर आश्चित होता है उसे सास्तितिक रूप से गुलार माला जाता है ही भी सब्धानी रूप से भारत की टखंग राच भाशा है तठा सबसे अधिक बोली, तब समझे जाने वादी भाशा भारत के अने इक राचे, अलग अलग राचे में अलग अलग भाशाएंगे और इसलिये हमारे देश को पहुँ भाशी राश्च्र के नाम से जाला जाता है तो यह दो हमारे देश की एक राश्ट्र भाशा है जो की है हिंदी हर भाशा का एक बैज्यानी कुल होता है हिंदी भाशा का अगी विज्ञान है इसे विज्ञान की ग्रिष्टी से प्रज भाशा, अंथी, पैस्वादी, भुटेवी हिंदी की प्रत्थ भोलियों में शामिल है राजिस्थाली, भोच्पुडी, ताभुटेवी, हिंदी की भोलिया है और इसका अग्रमक कारण भाशा की सरल्टा, सुख्णता, तभास पश्चता सुख्णते महात्माउद वारा भी हिंदी में ये प्रजचन दिये जाने है क्योंकि ये सबसे जाना अधिक समझी जाने वाली भाशा है क्योंकि ये सबसे जाना अधिक समझी जाने वाली भाशा है इसका अभारत, सबसे बढ़िया अभारत हमारे कश्चे अभारत के मेर्शित संथ, विट्था नामानुच, रावाएंद, वल्लगाचार्य, जैसे बहार सर्कें ने भी हिंदी का प्रियोग किया है और नहात्मा गांधी जी ने भी कहा है कि राश्ट्रे गवार में हिंदी को काम ने लाना देश की उन्दनी के लिए आवश्यक है हिंदी को काम ने लाना देश की उन्दनी के लिए आवश्यक है हिंदी हमारी संस्कृति की विराफ़त है हिंदी हमारी राष्ट्रिय एक नतीत है जिसकी कारण हमारी केविस सर्कार भी हिंदी भाशा पर जोवे रही है तो क्यों है हम आज हिंदी के नती और भी जादा सजब होने की नतीक याने और जादा से जादा इवड़े तब इसके नहीं को कहुचाएं तो राजेदर गसार जीने में अपने मक्तब्य में कहा है कि जिस देश को जिस राष्ट्र में उसकी भाशा पर उसके साहित्य पर गोड़ों अनुदों नहीं होता वो देश कभी उन्यती नहीं कर सकता हिंदी भाशा में से प्र्यापकता प्रचूर साहित रच्रव तबा गलावत की द्रिष्टी से सरोता, सुब्धूंता, व्यद्यानिता, सुब्रतार के भाशों पर प्रगत करने का साहत्य पर हिंद्यमार है और अंत में कुछ पंक्तियां आप तक पहुचाना चाहूँगी कि शक्तों का भंडार गिशाल है हिंदी भाशा पे बहुत दमाल है, देश की हैश्यान है, हिंदी से ही अपना हिंदुस्तान है जय हिंद्युक्त सो दस्की नहीं हर एक की हमराज हूँ, बात करने की दिशा में एक नया अन्राज हूँ दिर या कानों की बज़र मस्तिक से सुनो मुझे, क्योंकि मैं अबला नहीं इस देश की आवाज हूँ, इस देश की आवाज हूँ नमस्कार, मैं इतिका, इस सदर की राय में, वत्मार प्रिक्रिश्य में, हिंदी पाशा प्रासंगिक है, के विद्वक्ष में अपने विचार रखती हूँ आखिर, हिंदी का मैज़र है ही कहां, क्योंकि कहने में आता है, हिंदी जिसके माथे पर बिंदी पर जनाब, आज का जमाना बिंदी का नहीं, टैटूस का है, हमारे देश में भी भारी पाशाओं का अधिक मैज़र है, हर जगय हिंदी पीडियो स्कूल बद हो रहे हैं, हर मादब चाहता है, कि उसके बच्चे को अंग्रेजी पाशा पोलनी आए, शोशेल मेडिया पर भी अंग्रेजी का पर्ट चर्पर इस्तेमाल किया जा रहा है, आपने हर जगया इंग्लिस स्पिटिंग सैंटर को खुला हुआ देखा हो गा, पर आपने कहीं भी हिंदी स्पिटिंग सैंटर नहीं देखा होगा, मेरे विभक्शी साथी कहा रही हैं, हिंदी हमारी राश्थर मैं उनसे पूछना चाहती हूँ अगर हिंदी हमारी राष्टवाशा है तो क्यों हिंदी के लिए अलग पक्वाड़ा बनाया गया है इस पक्वाड़े की क्या आख्शकता है हम हर रोज अंग्रेजी भावी इस्तेमाल करते हैं लेकिन अंग्रेजी के लिए कोई पक्वाड़ नहीं बनाया गया मैं उसे पूछना चाहती हूँ कि जिस देश में गुर्मानिक से सुर्योद है और गुरिती से सुर्यास होता है उस देश की मातरी राष्टवाशा हिंदी कैसे हो सकती है आज के युग में अंग्रेजी का वो प्रचार के साथ चल रहा है जो वैक्ती समझा जाता है जो कि हिंदी बोलने वालों पर गवार समझने की प्रप्रफ बन गई हैं अंग्रेजी को लेफिए जिएूर्यों के साथ एंग्रेजी बोलने वाले इंदी बोलने वालों के तुल्द में चौधी सबीशे ज़यादा अंगर अगर हिंदी हमारी राश्ष्ट और मात्री भाशा है तो क्यों हमारे देश के विद्यानियों में विद्याथियों पर अंग्रेजी ठोपने जाती है क्यों उन्हें अंग्रेजी भराने के साथ-साथ अंग्रेजी बोलने पर जोर दिया जाता है इसमें कुछ कहना चाहूंगी कि शकल अपनी हिशा, शीशा को कोई खोटा खरा ना देखा, कर अपना ही बेसुरा, साच को कोई सुरा बेसुरा ना देखा, ये तो अपनी अपनी सोच की बात है, तुमने कुछ भला ना देखा, और मैंने कुछ बुला ना देखा, आज कही हुआ, जिन्हें हम देश का भवि तुमितार्य सोफ देते हैं खुद हिंदी के रहे को नकारता जा रहा है उसके ये हिंदी बोलना अपने स्टेटर्स को कम करने जैसा है वातमान समय में अगर बार्वी के बाद विज्ञान करना हो तो वहां अंग्रेजी है भी नहीं अरे जब हम विदेश जाते हैं अरे विदेश तो छोड़े हैं अपने ही देश में लोग भीणी को नहीं समज़ते हैं हमारे देश के दख्शिनी राज्य हैं जैसे केला तक्र Administration नादू उड़ीसा कोलगात जैसे राज्जो में लोग हिंदी को नहीं समझझते वहां स्थानिय भाशा या अंग्रेजी भाशा ही बोले जाती है वक्त की नजाकत को ध्यान रखते हुए बस कितना ही कहना चाहूंगी कि किसी कांगस लगबतर पर लिखने से ही कोई भाशा कुछ अदर्जा नहीं पासकती ही उसका इस्तिमाल ही उसे सही उचायर पर पहुचा सकता है धन्यवादा